हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, पितृपक्ष प्रारंभ हो रहा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पितृपक्ष पंद्रह दिनों का होता है और जैसे कि पूर्णिमा से शुरू होता है तो सोलह दिन सब मिलाकर हो जाते हैं। तो ये पक्ष यानी कि पूरा एक पक्ष पंद्रह दिनों का एक पक्ष होता है। जैसे कि आप जानते हैं कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष, तो ऐसे ही पंद्रह दिनों का जो ये पक्ष होता है वह पितरों के नाम से होता है। और बहुत सारे लोग सोचते हैं कि क्या सच में धरती पे पितृ आते हैं। तो यदि आप भी इस तरह की सोच रखते हैं और आपको लगता है कि पितृ आते हैं या नहीं आते हैं, पूरी मन से आप अपने पितरों के लिए तर्पण नहीं कर पाते हैं और कुछ नहीं तो भाव भी मन में नहीं रख पाते हैं। क्यों नहीं रख पाते हैं? क्योंकि आपके मन में ये भाव होता है कि पितृ आते हैं या नहीं, यानी कि संदेहात्मक जो है आपके मन में स्थितियाँ चलती हैं। तो आप गरुड़ पुराण पढ़ लें, सुन लें, उसमें आपको विधि जो विधिवत होगा वो सब कुछ पता चल जाएगा। उसमें श्री हरि विष्णु गरुड़ को संबोधित कर रहे हैं, बता रहे हैं कि कैसे जीवात्मा जो है वह धरती लोक पे आती है, किस समय? पितृपक्ष में। पितृपक्ष के दौरान हमारे आपके सबके पितृ अपनी दहलीज पे, यानी कि जो आपकी घर की दहलीज होती है जिसको चौखट बोला जाता है, तो वो उसके बाहर आपके पितृ होते ही होते हैं। तो इस चीज़ को तो ध्यान रखिए। यदि आप जो हमारे धार्मिक कार्यक्रम है उसमें विश्वास रखते हैं तो उसमें आपको ये मानना होगा कि पितृपक्ष में आपके पितृ आते हैं। तो सबसे पहली बात तो यह है दोस्तों कि जब पितृ आते हैं तो उनके निमित्त हम कुछ करें तो वो शीघ्र प्रसन्न होते हैं। एक चीज़ और बता दूं दोस्तों कि जब आप ज्योतिषी के यहाँ कुंडली दिखाने जाते हैं और आप देखते हैं तो लगभग मेरा जहाँ तक अनुमान है उसमें 45% लोगों को, 45% ऐसे लोग होते हैं जिनकी कुंडली में pitradosh होता ही होता है। और आप जानते होंगे कि pitradosh की जो पूजा होती है यानी पितृ शांति की जो पूजा कराने में बहुत पैसे भी आपको खर्च करना होता है। गलतियां क्या होती हैं ये भी आप कई कई वीडियो में आपको दे चुकी हूँ पितृपक्ष से जुड़ी हुई, तो ये तो आप जान गए होंगे कि लोग गलतियां क्या करते हैं। दोस्तों, अपने पितरों के प्रति कृतज्ञता रखनी चाहिए, कृतज्ञता नहीं। लेकिन लोग क्या करते हैं, बिल्कुल पितरों को भूल जाते हैं। पितृपक्ष हो, कोई भी समय हो, उनके घर में मीट मछली इस तरह की चीज़ें बनती हैं, नए नए कपड़े खरीदते हैं, उत्सव करते हैं। तो ये सब क्या है, आप भूल रहे हैं कि आपके संस्कार क्या है। बस इसलिए हमें कष्ट मिलता है। और आगे पीछे जो इसके पहले जो मैंने वीडियो बताया उसमें बहुत विस्तृत तरीके से मैंने आपको समझाया और बताया। इसमें भी जो आपके बहुत सारे प्रश्न हैं वो भी शामिल होंगे। और बहुत ज़रूरी बात तो ये आप जानेंगे कि कैसे आप अपने पितृ को शांत कर सकते हैं यदि आपके ऊपर pitradosh लगा हुआ है तो। तो दोस्तों, महंगी पूजा कराना सबके बस की बात नहीं है, ये तो मुझे भी पता है। लेकिन ये जो पंद्रह दिन होता है, इन पंद्रह दिनों में आप कुछ ऐसा चमत्कारी उपाय करके, चाहे बहुत भारी pitradosh लगा हुआ है, आप उससे मुक्ति पा सकते हैं। अब दोस्तों, मन में आपके यही आ रहा होगा कि क्या हमारे ऊपर pitradosh लगा हुआ है या नहीं। देखिए, यदि आपको आपकी पूजा पाठ, दान, हवन जो भी करते हैं, यदि आपको लग रहा है कि उसका फल नहीं मिल रहा है, तो एक बार आप ध्यान दीजिए जो लक्षण मैं बताने जा रही हूँ, क्या आपके ऊपर यदि वैसा लक्षण हो गया तो आपको किसी को कुंडली दिखाने की आवश्यकता नहीं। आप समझिए कि आपके पितृ अतृप्त हैं और ये पंद्रह दिन आपके पास है। ध्यान रखिए, ये पंद्रह दिन आपके पास है जिससे आप अपने पितरों को संतुष्ट कर सकते हैं। पहली चीज़ या पहला लक्षण ये ध्यान लीजिए कि आपके घर में पहले तो सदस्यों की संख्या नहीं बढ़ती है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। यानी कि बच्चे विवाह के लायक हैं, बेटी है, सुंदर भी है, समझदार है, पढ़ी लिखी है, उसको कोई वर नहीं मिल रहा है। बेटा है, बहुत अच्छा है, नौकरी भी कर रहा है, सब कुछ अच्छा है, उसके लिए लड़की नहीं मिल रही, या फिर विवाह हो गया, संतानोत्पत्ति नहीं हो रही है। तो ये सब समस्याएँ बिना देखे समझे समझिए कि ये पितृदोष होने का ही सबसे बड़ा कारण है। घर में बिना मतलब का लोग बीमार रहते हैं, डॉक्टर के पास जाने पे और कुछ भी पता वैसे चलता नहीं है, डॉक्टर बोलता है सब कुछ सही है, आपकी रिपोर्ट भी बिल्कुल साधारण नॉर्मल आती है, लेकिन आप बीमार हैं। तो ये दोष क्या है? पितृदोष है। आपको कुछ है भी नहीं और आप बीमार हैं, तो ये क्या है? पितृदोष है। घर में आपका मन बिल्कुल नहीं लगता, आप परेशान से उदास से रहते हैं, जैसे बेचैनी, हमेशा हर समय आप बधे बधे से रहते हैं, तो ये क्या है? पितृदोष है। तो ये बहुत प्रमुख लक्षण है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। यदि आपके साथ इस तरह की समस्या है तो आपको मैं दावा कर रही हूँ कि कहीं कुंडली दिखाने की आवश्यकता नहीं है, पितृदोष निश्चित शत प्रतिशत आपके ऊपर लगा हुआ है। तो अब डरिए मत, आपकी पितृदोष लगा हुआ है और ये शांत नहीं होगा, आप कभी भी ठीक नहीं होंगे। एक चीज़ मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यदि हमारे देवता हमसे रुष्ट होते हैं, मना लेना काफ़ी आसान है। देवता के संदर्भ में छड़े रुष्टा छड़े रुष्टा की बात भी कही गई, यानी कि वो शीघ्र प्रसन्न होते हैं और थोड़ी सी हमसे अगर गलती होती है हमको सुधारने के लिए वो अपना कोप भी दिखाते हैं, क्रोध भी दिखाते हैं, लेकिन पितृदेव के साथ ऐसा नहीं होता है। वो यदि आपसे नाराज़ हुए तो जल्दी नहीं मानते हैं, इस चीज़ को ध्यान रखिए। इसलिए हमें देवताओं की पूजा प्रार्थना तो करनी है, अपने पितरों को नहीं भूलना है। और एक बार मैं कहूँगी कि देखिए, मैं बिल्कुल शत प्रतिशत आपको वही चीज़ें बताती हूँ जो सटीक आपके ऊपर असर करे। तो जो पिछली दो वीडियो में मैंने बताया वो बिल्कुल सटीक असर करने हो, तो यदि आपने नहीं देखा तो एक बार आप देखिए, सर्च कीजिए कि pitrapaksh 2021 margdarshan, देखिए उसमें वीडियो वो आ जाएगी। हाँ, तो चलिए देख लीजिए कि ये तो आपने जान लिया कि कैसे जो है पहचाने कि आपके घर में पितृदोष है या नहीं है। अब आपको करना क्या है, अचूक उपाय आप जानिए कि पितृदोष आपका कैसे शांत हो जाएगा। देखिए, सबके बस की बात नहीं है कि वो बड़ी पूजा कराए, ब्राह्मण भोज कराए और इतने सारे खर्चे करें, क्योंकि देखिए पितृदोष होता है तो कहीं ना कहीं लक्ष्मी भी घर से चली जाती है और पैसा नहीं है तो ऐसे में कोई भी व्यक्ति दान पुण्य हवन पूजा ये सब करा ही नहीं सकता, और नहीं कराने का अर्थ ये होता है कि उसकी स्थिति दिन पर दिन और भी बेकार होती जाती है।
तो ऐसी स्थिति में आपको एक काम करना होगा कि सबसे पहले तो ये इसकी ध्यान दीजिए, काली तिल जो कि पूजा में इस्तेमाल होती है, हवन में इस्तेमाल होती है और शनि देव को जल चढ़ाने में भी इस्तेमाल होती है। तो काली तिल और जो है कि दूध और जल मिला करके यदि आपने अपने घर की तुलसी को सींचना प्रारंभ किया इन पंद्रह दिनों तक, तो चाहे कितना भी भयंकर दोष हो, कितने भी पीड़ित हो आप, आपको निश्चित रूप से इससे आराम मिलेगा। तो तुलसी की पूजा जो है आप ज़रूर करें, लेकिन उसमें काले तिल मिला करके और दूध यदि प्राप्त हो तो नहीं ले ले, नहीं है तो कम से कम जल मिला करके और ये पूजा प्रारंभ करें। पीपल में भी वही बात है, रविवार छोड़ करके पूरे पितृपक्ष जो है आप पूजा करें। इससे पितृ को जो कहें कि एकदम जल मिलता है और उनकी तृप्ति होती है। तो ये काम आप अवश्य करें यदि आपको जो ऊपर मैंने बताया वो लक्षण यदि आप में दिखाई दे रहे हैं तो। और दोस्तों जानते हैं कि हमारे घर में सभी लोग जो है कि अपने घर में पीने का पानी रखते हैं रसोई घर में। तो ऐसे में क्या करना है आपको कि एक चीज़ देखना है कि रसोई घर में आप पानी कहाँ रखते हैं। तो पानी जहाँ भी रखते होंगे, देखिए मटका तो इस समय जाड़े का मौसम होता है तो ऐसे मटके की आवश्यकता नहीं है। ये जहाँ भी रखते हो, मेरे कहने का एक साधारण सा अर्थ है कि यदि वा, वाटर फिल्टर लगा है, कुछ भी पानी का स्थान है, तो आप वहाँ पे क्या करें कि शाम के समय जैसे आप देवता के लिए दीपक वगैरह जला लिए तो शाम के समय किसी भी चीज़ का दीपक, घी का, तेल का, किसी भी चीज़ का एक दीपक प्रज्वलित करके और रख दें। ये दीपक जो है वह कोशिश करें कि कम से कम दो से तीन घंटे तक जलता रहे। और हाँ, आपको कोई आवश्यकता नहीं है बहुत सारे अगरबत्ती लगा करके और कुछ भी करने के, दीपक जला करके और आप अपने पितरों को एक बार ध्यान करके और प्रणाम करें। और ये आवश्यकता नहीं है कि घर का कौन सा सदस्य, कोई भी सदस्य इस उपाय को कर सकता है, बस कर दीजिए इस उपाय को। यदि पंद्रह दिन आपने इस उपाय को किया तो भयंकर से भयंकर पितृदोष से मुक्ति मिलती है। आप देखेंगे कि छः महीने के अंदर अंदर जो काम आपका रुका हुआ था, जो काम आपका अटक रहा था बहुत दिनों से, वो काम धीरे धीरे होने लगता है। क्योंकि दोस्तों कहा जाता है, देखिए गरुड़ पुराण की बात मैंने आपको पहले ही बताई, लेकिन ये बात बीच में छूट गई। उसमें ये भी चीज भगवान विष्णु गरुड़ से कह रहे हैं कि यदि कोई जो धरती लोकवासी यदि अपने पितरों का तर्पण और श्राद्ध अच्छी प्रकार से करता है तो निश्चित रूप से उसके पितर तृप्त होकर के उसको इस प्रकार से आशीर्वाद प्रदान करते हैं। क्योंकि पितृदेव में एक शक्ति होती है कि धरती लोकवासी को यदि वो आशीर्वाद प्रदान करें तो उनकी आने वाली जो वंशज होती है, पीढ़ियाँ, वो भी तर जाती है, उनको भी इस जीवन का संपूर्ण सुख प्राप्त होता है क्योंकि उनके पितर सुखी हैं। तो अब आप समझ सकते हैं कि आपको इस पितर दोष से बचने के लिए और पितृ को तृप्त करने के लिए क्या-क्या करना चाहिए। अगली चीज़ है दोस्तों कि आपको अच्छे से भोजन तैयार कर लेना। भोजन में आपको आपके अपने पूर्वज को जो भी पसंद हो, आप जानते होंगे कि आपके पूर्वज को क्या पसंद है, तो उनके लिए भोजन तक कुछ नहीं जानते हैं तो आप साधारण सा कोई भी खाना आप बना लें अच्छी तरह से। बनाने के बाद आप किसी गरीब भूखे मजदूर को आप भोजन कराइए, यानी कि जो भोजन करे और करके बहुत प्रसन्न हो, ऐसे लोग को ढूंढिए और उनको भोजन कराइए।
दोस्तों, ये भोजन यदि आपने उनको करा लिया तो पहली बात तो ये है कि आपको बहुत खुशी होगी कि किसी परेशान को आपने भोजन दिया। दूसरी चीज़ की कहा जाता है कि ऐसे लोगों के जो शरीर में कहें या ऐसे लोगों का किया गया भोजन साक्षात पितृदेव को प्राप्त होता है, तो ये काम करें। अगली चीज़ है कि आपको जूता, छाता और ये चीज़ें दान ज़रूर देनी है। किसे दान देनी है तो आप किसी को भी दान से दे सकते हैं। यदि आपके घर में कोई काम करने वाला है या जो ज़रूरतमंद हो, आप उनको जूता और छाता का दान करें। ये दान जो है वह साध आ, कहा जाता है कि स्वतः पितरों को प्राप्त होता है। तो ये दान पितृपक्ष के किसी भी दिन आप कर सकते हैं और यदि आपके पूर्वजों का श्राद्ध है जिस दिन है उस दिन करें तो भी चलेगा और नहीं तो किसी भी दिन आप साधारणतया इस दान को कर सकते हैं। अगली चीज़ है, इसको ध्यान दीजिए। देखिए, गौ माता को मैंने कई बार बताया कि आप रोटियां खिलाइए। अब देखिए, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि गया में हमारे यहाँ जो पूर्वज हैं उनका श्राद्ध हो चुका है अच्छी प्रकार, मानती हूँ कर लिया आपने, लेकिन पितृ पक्ष में यदि आप अपने पितरों के निमित्त कुछ कर देते हैं तो देखिए उससे आपको नुकसान तो कुछ नहीं होता है, लेकिन जो भी भूले बिसरे आपके पूर्वज होते हैं उनको तृप्ति मिलती है और हर हाल में आपको आशीर्वाद प्राप्त होता ही होता है। हाँ, तो मैं बात कर रही थी अगले उपाय की कि अगला उपाय क्या करना है आपको। देखिए, कहा गया है गरुड़ पुराण में कि यदि व्यक्ति के पास अन्न है तो गौ माता को खिलाए, क्योंकि मैंने बताया आपको कि गौ माता के मुख में गया जाने के समान, जैसे गया जाकर आप अपने पूर्वजों को पिंडदान करते हैं, उस समान जो है गाय के मुख में गया के समान जो है वह पुण्य होता है, उससे पितर की तृप्ति होती है। तो अनाज खिलाएं और यदि अन्न नहीं है तो आप पत्तेदार सब्जियां खिलाएं। ध्यान दीजिएगा, ये गरुड़ पुराण का कथन है। तो, तो भी आपके पितृ जो है वह तृप्त होते हैं। और यदि आप वो भी नहीं कर सकते, यदि अन्न नहीं है तो हरी पत्तेदार सब्जियां खिलाएं, यदि वो भी नहीं है तो आप घास काट करके खिलाएं, लेकिन खिलाएं ज़रूर, इससे आपके पितरों की शांति होती है, उनको मोक्ष मिलता है। और एक चीज़ आपको अंत में बता दूं कि यदि पितर तृप्त नहीं है तो उनकी धरती पे लोक पे रहने वाले जितने भी वंशज हैं वो भी परेशान रहेंगे, किसी न किसी मुकदमे में बेकार की चीज़ों में वो उलझे रहेंगे। एक तरह से कहा जाए तो उनके जो बढ़ोतरी होती है, उनका विकास जो होता है वो रुक जाता है। देखने वाले की नज़र में लगेगा कि उनके पास पैसा आ रहा है, लेकिन वो कहाँ जा रहा है, मतलब उनकी स्थिति दयनीय हो जाती है। इसलिए दोस्तों मैं यही कहूँगी कि कुछ नहीं कर सकते आप तो दक्षिण मुखी हो जाइए। स्नान के बाद हो सकता है कि आपके घर में बड़े बुजुर्ग जो हैं वो पितरों को लिए तर्पण श्राद्ध जो भी व्यवस्थाएं हैं वो कर रहे हैं, कर भी, करना भी चाहिए, लेकिन आप सभी लोगों को बस इतना कहना चाहूँगी कि दक्षिण मुखी होकर के एक बार पितरों का नाम लेकर के हाथ जोड़ करके एक मिनट मौन होकर के उनका नाम लेकर के देखिए जीवन कैसे एकदम सुचारू रूप से चलने लगता है।
और यदि आप जो है ये काम करते हैं तो चाहे भयंकर पितृदोष हो, आपको उससे मुक्ति मिलती है। और हाँ, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक करना ना भूलिए, क्योंकि आपके लाइक से मुझे बहुत अधिक कितना बताऊं मैं, बहुत अधिक मुझे प्रेरणा मिलती है। क्योंकि आप सोचिए, यदि कोई चीज़ आप देख लेते हैं उस पर लाइक डिसलाइक कुछ भी नहीं, तो वो मुझे पता बिल्कुल नहीं चल पाता है। तो आप कम से कम ये बताइए, यदि अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की जानकारी के लिए। और उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार।